सब्सक्राइब करें हमारे अपने यूट्यूब चैनल अवर्सकुमुड क्लासिज को और साथ ही बैल आइकन के पिटेन को प्रेस करें जिससे आप हमें लेटेस्ट वीडियो को देख पाए हेलो दोस्तों मसकार मैं सुमिक मैस्वरी आप सभी का सब्सक्राइब करता हूँ हमारे अपने यूट्यूब चैनल अवर समरी क्लासिज में आईये फ्रेंट्स अब हम mls word की फर्स्ट टिक को समझते हैं फर्स्ट टिक को समझने से पहले हम एक लाउन लॉक्स कम्रीट करवा दिया है देखेगा फ्रेंट्स यदि हम सीरफ इतने से एरिया में कलर करना चाहते हैं मेंज इस परकार से यदि हम वर्टिकल वे में सेलेक्शन करना चाहते हैं तो हमें अपने keyboard की help से alt key means alternate key को press रखते हुए means hold रखते हुए साथ ही mouse की left key को hold रखते हुए mouse को इस परकार से drag करते हुए आपको text को select करना है देखेगा friends इस परकार से अब friend text पर color करने के लिए हम इसमें से कोई भी color fill कर सकते है means अपने text पर कोई भी color ले सकते है देखेगा friends इस परकार से similarly आप अपने text पर इसी परकार से different color करके आप अपने paragraph को attractive बना सकते है देखेगा इस परकार से friends और यदि आप अपने colorful paragraph को और ज़दा attractive बनाना चाते है तो हम सबसे पहले अपने complete paragraph को select करेगे and then justify option पर click करेगे इसकी shortcut की control j b होती है देखेगा friends हमारा paragraph और ज़दा attractive हो गया है friends आप यहाँ अपने text में font लोके अलावा highlight, setting, text effect and typography option को use करके अपने paragraph को और ज़दा attractive बना सकते है आईए अब हम next trick को समझते है friends यदि आपको अपने paragraph में इस type की attractive border चाहिए तो सबसे पहले एक paragraph लेने के बाद उस paragraph को complete select करके border option से border and setting option पकली करना है अब friends border style से किसी भी एक attractive border को select कर लीजिए अब आप अपने according color और width को भी select कर लीजिए अब देखेगा friends जैसा कि आप preview में देख पा रही है तो देखेगा जो ये first button है वे top border के लिए second वाला bottom border के लिए third left border और जो fourth button है वो right border के लिए है जैसे ही हाँ first button पर click करते है तो हमारा top का border hide हो जाता है means हट जाता है similarly अगर हमें bottom border भी नहीं चाहिए तो हम bottom border वाले button पर click करेगे and then okay तो देखेगा friends हमारे paragraph में left and right side border आ गया है and top and bottom में height हो गया है इसी परकार से friends चेदि हमें अपने paragraph में colorful border लेना है तो paragraph को select रखते हुए border option में border and setting option पर जाना होगा friends अब मान लीजी हमें top में green color का border चाहिए तो हम color option से green color को select करेगे and then click on top border button अब मान लीजी हमें bottom में भी other color की border चाहिए तो हम color option से अपने according color को select कर लेगे and then click on bottom border button इसी परकार से यदि हमें left side के border का color change करना है तो color को select करने के बाद left border बटन पर click करना है देखेगा friends यहाँ पहले red color की border थी वो remove हो गई है अब जैसे हम again इस बटन पर click करेगे तो हमारे सामने जिस color को हमने select किया था वो border आ जाती है आईए अब हम okay पर click करते है देखेगा friends हमारा paragraph कितना attractive and colorful शोग हो रहा है तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही जल्द ही मिलते हैं हमारी next class में आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें comment करके जरू बताईएगा और साथ ये वीडियो को like, share and subscribe परना मत मूलिएगा and also friends press bell icon जिससे आप हमारी latest वीडियो को देख पाए thanks for watching